दोस्तों, ये जो Conveyor Belt है, इस Conveyor Belt के लिए हमें एक Starter को बनाना है और जो हम Starter बनाएंगे उस Starter को बनाने के लिए कुछ लॉजिक होगा। लॉजिक क्या होगा एक बार समझिए। ये जो Conveyor Belt है, इस Conveyor Belt को रन करवाने के लिए थ्री फेस motor का इस्तेमाल किया जाएगा। साथ ही साथ में Conveyor Belt के साथ में एक Limit Switch को भी कनेक्ट किया जाएगा। ये जो Limit Switch है इसको हम इस वाले पोजीशन पे लगाएंगे। अब ये जो Conveyor Belt है, इस Conveyor Belt पे जो भी बॉक्स आएगा, मतलब कि जो भी सामान इस Conveyor Belt पे आएगा, वो यदि आके Limit Switch के साथ टकराता है तो हमारा जो Conveyor Belt है वो तुरंत ऑफ नहीं होना चाहिए। हमारा जो Conveyor Belt है वो Conveyor Belt थोड़ी देर के बाद में ऑफ होना चाहिए। तो किस प्रकार से इस Conveyor Belt के लिए पूरा Starter बनाएंगे, चलिए सीख लेते हैं। तो Starter को बनाने के लिए हमें कहा गया है कि जो हमारा Conveyor Belt है, इस Conveyor Belt को रन करवाने के लिए थ्री फेस motor का इस्तेमाल किया जाएगा। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे थ्री फेस motor ला दिया। अब ये जो motor है, इस motor को रन करवाने के लिए motor का जो टर्मिनल होता है U one, V one, W one, इन तीनों टर्मिनल पे थ्री फेस का पावर सप्लाई प्रोवाइड करना होता है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे कॉन्टेक्टर और ओवरलोड रिले का इस्तेमाल करते हुए पूरा कनेक्शन कर दिया। जो हमारा थ्री फेस का पावर सप्लाई होता है वो पावर सप्लाई जाएगा कॉन्टेक्टर में, कॉन्टेक्टर से ओवरलोड रिले और फिर वहां से motor को पावर सप्लाई चला जाएगा। अब यहाँ पे जो कॉन्टेक्टर है, इस कॉन्टेक्टर को कंट्रोल करने के लिए हमें कंट्रोल सर्किट बनाना है। तो नॉर्मल जिस प्रकार से हम motor को चालू करने के लिए और बंद करने के लिए कंट्रोल सर्किट बनाते हैं, उसी प्रकार से कंट्रोल सर्किट बना देते हैं। उसके बाद जो भी लॉजिक होगा उस लॉजिक के अकॉर्डिंग हम सर्किट को मॉडिफाई करेंगे। ये जो कॉन्टेक्टर है, इस कॉन्टेक्टर का जो कॉइल है उसका सिंबल मैंने यहाँ पे बना दिया हूँ। अब ये जो कॉन्टेक्टर है इसको हमें neutral power supply directly provide करना होता है, तो मैंने neutral power supply directly provide कर दिया। अब इस कॉन्टेक्टर को जो फेज सप्लाई जाएगा वो फेज सप्लाई इस पॉइंट से जाएगा, लेकिन बीच में हमें stop push button, start push button, इसके अलावा जो हमारा ओवरलोड रिले है, इस ओवरलोड रिले का जो एनसी कॉन्टैक्ट होगा उसका भी इस्तेमाल करना होगा। यहाँ पे मेरे पास में ओवरलोड रिले का एनसी कॉन्टैक्ट है। तो फेज सप्लाई सबसे पहले हमारे ओवरलोड रिले को जाना चाहिए, तो मैंने फेज सप्लाई को ले जाके 95 नंबर के टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दिया। अब 96 नंबर का जो टर्मिनल है इससे पावर सप्लाई जाएगा स्टॉप पुश बटन के लिए। तो ये जो स्टॉप पुश बटन है इसको मैंने इनकमिंग पावर सप्लाई प्रोवाइड कर दिया। अब ये जो स्टॉप पुश बटन है इससे पावर सप्लाई जाएगा स्टार्ट पुश बटन के लिए और फिर स्टार्ट पुश बटन से पावर सप्लाई चला जाएगा कॉन्टेक्टर के कॉइल के लिए। तो कुछ इस प्रकार से हमें कनेक्शन करना होगा, तो मैंने यहाँ पे सिंपल तरीके से कनेक्शन कर दिया। अब यहाँ पे जो हमारा कॉन्टेक्टर है, इस कॉन्टेक्टर को होल्ड करने के लिए इसी कॉन्टेक्टर का एनओ कॉन्टैक्ट इस्तेमाल करना होता है। तो मैंने यहाँ पे एनओ कॉन्टैक्ट ला दिया। ये एनओ कॉन्टैक्ट हमारा इस कॉन्टेक्टर का होगा, तो इस एनओ कॉन्टैक्ट का जो नाम है इसको मैं चेंज कर देता हूँ, के एम वन मैंने नाम रख दिया।
अब इस एनओ कॉन्टैक्ट को हमें सिंपली स्टार्ट पुश बटन के पैरेलल में कनेक्ट करना होता है इस प्रकार से। तो ये जो motor है, इस motor को चालू और बंद करने के लिए कंट्रोल सर्किट यहाँ पे बन चुका है। मैंने पावर सप्लाई को चालू कर दिया। चालू करने के बाद यदि मैं स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करूं तो आप देखोगे motor चालू हो गया। स्टॉप पुश बटन को प्रेस करने से motor ऑफ। अब ये जो Conveyor Belt है इसको रन करवाने के लिए एक लॉजिक दिया गया था, जिसमें ये कहा गया था कि जो Conveyor Belt है उस Conveyor Belt के साथ में हमें एक Limit Switch का इस्तेमाल करना है, जिसके जरिए हम Conveyor Belt को बंद करेंगे, लेकिन Limit Switch के ऑपरेट होने के थोड़ी देर के बाद। तो सबसे पहले यहाँ पे Limit Switch का कनेक्शन कर देते हैं, उसके बाद समझेंगे हम किस प्रकार से Conveyor Belt को थोड़ी देर के बाद में बंद करेंगे। तो ये जो सिंबल आप देख रहे हो ये सिंबल होता है Limit Switch का। ये हो गया Limit Switch का एनओ कॉन्टैक्ट और ये हो गया Limit Switch का एनसी कॉन्टैक्ट। अब इन दोनों में से कौन सा कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करना है वो थोड़ा सा समझते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो हमारा Conveyor Belt है, इस Conveyor Belt को यदि हमें डायरेक्टली Limit Switch के जरिए ऑफ करना है तो इस कंडीशन में Limit Switch का जो एनसी कॉन्टैक्ट होता है उसका इस्तेमाल करना होगा। मतलब कि ये जो एनसी कॉन्टैक्ट है, इस एनसी कॉन्टैक्ट को हम लेके आएंगे और जो हमारा यहाँ पे कंट्रोल सर्किट है इसी सर्किट के साथ में इस वाले Limit Switch को हम कनेक्ट कर देंगे। हम चाहें तो Limit Switch का जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसको होल्डिंग सर्किट के सीरीज में कनेक्ट कर दें या फिर जो स्टॉप पुश बटन है उसके सीरीज में इसको कनेक्ट कर दें। तो फिलहाल के टाइम पे मैं क्या करता हूँ कि जो मेरा Limit Switch है इस Limit Switch को ले जाके जो स्टॉप पुश बटन है इसके सीरीज में कनेक्ट कर देता हूँ। तो ये जो वायर कनेक्ट है इसको डिलीट कर देता हूँ। डिलीट करने के बाद इस वाले Limit Switch को पावर सप्लाई इस पॉइंट से प्रोवाइड कर देता हूँ और यहाँ से पावर सप्लाई इस पॉइंट पे चला जाएगा। अब यदि मैं पावर सप्लाई को चालू करूं, चालू करने के बाद यदि मुझे इस motor को चालू करना है तो सिंपली स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करके motor को चालू कर सकता हूं। अब जो हमारा Conveyor Belt है वो रन करना स्टार्ट कर देगा और जो यहाँ पे बॉक्स रखा हुआ है वो आके सीधे ही Limit Switch के साथ टकराएगा। जैसे ही बॉक्स आके इस Limit Switch के साथ टकराएगा, हमारा जो Conveyor Belt है वो तुरंत ही ऑफ हो जाएगा। आप यहाँ पे देखिए, ये जो Limit Switch है इसको मैं ऑपरेट करता हूँ तो मेरा जो motor है वो motor ऑफ हो गया, मतलब कि Conveyor Belt स्टॉप हो चुका है। अभी के टाइम पे हमें कुछ ऐसा करना है जिससे कि ये जो हमारा Limit Switch है ये यदि ऑपरेट होता है तो इस कंडीशन में motor हमारा तुरंत ऑफ नहीं होना चाहिए। थोड़ी देर के बाद में ऑटोमेटिकली हमारा जो motor है वो motor ऑफ होना चाहिए। तो ये जो Limit Switch है इस Limit Switch के ऑपरेट होने के थोड़ी देर के बाद में यदि हमें motor को ऑफ करना है तो इसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे ऑफ Delay Timer। ये जो आप सिंबल देख रहे हो ये सिंबल होता है ऑफ Delay Timer का। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ऑफ डिले। अब ये जो Timer है इसका कनेक्शन करने के लिए आपको क्या करना होगा, Timer का जो ए टू टर्मिनल है, जैसे कि यहाँ पे जो ए टू टर्मिनल है इसको आप neutral power supply directly provide कर दीजिए। इसके बाद इस Timer को फेज सप्लाई प्रोवाइड करने के लिए इस वाले कॉन्टेक्टर को जो फेज सप्लाई जा रहा है, जैसे कि यहाँ से फेज सप्लाई और यहाँ से फेज सप्लाई जो आ रहा है, इसी के साथ में एक वायर को कनेक्ट करके इसको फेज सप्लाई प्रोवाइड कर दीजिए। मैंने यहाँ पे फेज सप्लाई को प्रोवाइड कर दिया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब इस कनेक्शन में जो यहाँ पे हमने कॉन्टेक्टर इस्तेमाल किए, ये कॉन्टेक्टर इस पॉइंट पे कनेक्ट नहीं होगा।
इस वाले कॉन्टेक्टर के जगह पे हमें रिले का इस्तेमाल करना होगा। ये जो कॉन्टेक्टर है, इस कॉन्टेक्टर का जो कनेक्शन है इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ और रिमूव करने के बाद इसको मैं इधर लेके आऊँगा और इसके जगह पे एक रिले को कनेक्ट कर दूंगा। यहाँ पे कौन सा रिले इस्तेमाल करेंगे मैं आपको दिखा देता हूँ। इस वाले सर्किट में जो हम रिले इस्तेमाल करेंगे वो रिले हमारा इस प्रकार का होना चाहिए। मतलब कि जो हमारा स्टार्ट पुश बटन है इसको यदि हम प्रेस करें तो रिले ऑन होना चाहिए। तो इसको हम power supply start push button के आउटपुट टर्मिनल से प्रोवाइड कर देंगे और इस रिले का जो ए टू टर्मिनल है वहाँ पे neutral power supply directly provide कर देंगे इस प्रकार से। इसके बाद जो हमारा Timer है इस Timer को भी पावर सप्लाई इसी रिले के जरिए जाना चाहिए। तो यहाँ से एक वायर को लूप कर दिया। दोस्तों आगे का कनेक्शन बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा। जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने आपको कहा था कि मैं एक ऐसा कोर्स बना रहा हूँ जिसके जरिए आपको electrical wiring पूरा सिखाऊंगा। जिस प्रकार से इस वाले circuit diagram में हर एक पॉइंट को अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर रहा हूँ, इसी प्रकार से मैं पूरा का पूरा एक कोर्स बना रहा हूँ। उस कोर्स का नाम है electrical wiring master course. Electrical wiring का जो मास्टर कोर्स वाली वीडियो है उन सभी वीडियो को यदि आपने देख लिए तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ यदि मैं आपको कोई भी लॉजिक दे दूँ इस वाले motor को चालू और बंद करने के लिए तो आप आसानी से उसके लिए circuit diagram बना दोगे। आप ना ही गूगल पे सर्च करोगे किस प्रकार से कनेक्शन करना है, ना ही आपके सुपरवाइजर से पूछोगे। सिंपली आप खुद अपने माइंड से पूरा Starter को बना दोगे। Electrical wiring का जो मास्टर कोर्स है उस कोर्स का मैंने अभी तक टोटल 32 वीडियो रिकॉर्ड कर चुका हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं क्लास 32 रिकॉर्ड हो चुका है। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों को कम से कम 50 वीडियो दूँ, जिससे कि उन सभी वीडियो को देखने के बाद आप आसानी से हर एक चीज़ को समझ पाओ। जो कोर्स है उस कोर्स को मैं सोच रहा हूँ कि जल्दी से जल्दी पब्लिश कर दूँ। तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि जो बाकी क्लासेस है उनको भी रिकॉर्ड करने के बाद अपलोड करूँ या फिर इन सभी को अपलोड कर दूँ, उसके बाद उन सभी वीडियो को जो आने वाले हैं उनको भी धीरे धीरे रिकॉर्ड करते हुए डालते चला जाऊँ। आप कमेंट करके बताइए मुझे कैसा करना चाहिए, उसके अकॉर्डिंग ही मैं कोर्स को पब्लिश जल्दी से जल्दी कर दूंगा। ठीक है दोस्तों, अब जो हमारा circuit diagram है इस circuit diagram में किस प्रकार से कॉन्टेक्टर को थोड़ी देर के बाद में ऑफ करेंगे उसका कनेक्शन कर देते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा Limit Switch है इस Limit Switch का एनसी कॉन्टैक्ट इस्तेमाल कर चुके हैं, तो एनओ कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करने की कोई भी जरूरत नहीं है, तो इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। इसको डिलीट करने के बाद जो हमारा मेन कॉन्टेक्टर है ये वाली, इस कॉन्टेक्टर को चालू करने के लिए जो पावर सप्लाई जाएगा वो पावर सप्लाई हमारा जो यहाँ पे ऑफ Delay Timer है इस Timer का जो एनओ कॉन्टैक्ट होगा उस कॉन्टैक्ट के जरिए जाना चाहिए। अब इस Timer से जो पावर सप्लाई जाएगा वो जाएगा हमारे मेन कॉन्टेक्टर के ए वन टर्मिनल पे और इस कॉन्टेक्टर को न्यूट्रल पावर सप्लाई हम डायरेक्टली प्रोवाइड कर देंगे। अब ये जो एनओ कॉन्टैक्ट है इस एनओ कॉन्टैक्ट को पावर सप्लाई जाना चाहिए हमारे Limit Switch के इनपुट टर्मिनल से। ये जो एनओ कॉन्टैक्ट है इसको पावर सप्लाई हम Limit Switch के इनपुट टर्मिनल से इसलिए प्रोवाइड कर रहे हैं जिससे कि हमारा जो Limit Switch है ये यदि ऑपरेट होता है तो इस कंडीशन में जो हमारा पावर सप्लाई वो फ्लो होते रहे।
यदि मैं इस वाले वायर को हमारा जो यहाँ पे Limit Switch है इसके आउटपुट टर्मिनल से कनेक्ट कर दूं तो इस कंडीशन में क्या होगा, आप यहाँ पे देखोगे हमारा जो पावर सप्लाई है अभी के टाइम पे तो यहाँ पे जा रहा है, लेकिन जैसे ही Limit Switch ऑपरेट होगा तो पावर सप्लाई यहाँ पे कट हो गया, जिसकी वजह से इस वाले सर्किट में पावर सप्लाई फ्लो नहीं हो पाएगा। तो हमें यहाँ पे क्या करना है कि जो हमारा ये वाला वायर है इस वायर को हमें Limit Switch के इनपुट टर्मिनल पे कनेक्ट करना होगा इस प्रकार से। अब ये जो हमारा ऑफ Delay Timer है इस Timer में हमने सेवन सेकंड का टाइम सेट करके रखे हैं, तो सेवन सेकंड के बाद में हमारा कॉन्टेक्टर ऑफ होगा। किस प्रकार से पूरा सर्किट वर्क करेगा चलिए देख लेते हैं। मैंने यहाँ पे पावर सप्लाई ऑन कर दिया। पावर सप्लाई को ऑन करने के बाद आप देख सकते हो अभी के टाइम पे motor ऑफ है, मतलब कि जो हमारा Conveyor Belt है ये Conveyor Belt अभी के टाइम पे ऑफ कंडीशन में है। अब जैसे ही मैं स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करूंगा तो आप देखोगे motor स्टार्ट हो चुका है। स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करते ही motor तुरंत चालू हो जाएगा। अब जैसे कि मैंने आपको बताया, जैसे ही हमारा motor स्टार्ट हो जाएगा तो इस कंडीशन में Conveyor Belt पे जो बॉक्स रखा होगा वो आगे की तरफ आना स्टार्ट हो जाएगा। और जैसे ही बॉक्स आके इस वाले Limit Switch के साथ टकराता है तो इस कंडीशन में ये जो पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो हो रहा है ये ब्रेक हो जाएगा। मैं यहाँ पे Limit Switch को ऑपरेट किया, आप देख सकते हो पावर सप्लाई ब्रेक हो गया। साथ ही साथ में Timer का काउंटडाउन स्टार्ट हो गया। Timer का काउंटडाउन कंप्लीट होते ही motor हमारा ऑफ हो गया। दोबारा आप यहाँ पे देखिए, मैं यहाँ पे Limit Switch को रीसेट कर दिया। रीसेट करने के बाद यदि मैं स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करूँ तो motor चालू। अब जो Conveyor Belt पे बॉक्स रखा हुआ है वो आके यदि Limit Switch के साथ टकराता है तो इस कंडीशन में यहाँ पे पावर सप्लाई ब्रेक हो गया। रीसेट करने पे दोबारा चालू हो गया। थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम यहाँ पर ये है कि ये जो हमने एनो कॉन्टैक्ट इस्तेमाल किए, ये एनो कॉन्टैक्ट हमारा इस वाले रिले का होना चाहिए। अभी के टाइम पे जो हम एनो कॉन्टैक्ट इस्तेमाल किए ये एनो कॉन्टैक्ट इस वाले कॉन्टेक्टर का एनो कॉन्टैक्ट है। तो इसका नाम मैं चेंज कर देता हूँ, इसका नाम होगा के वन, मतलब कि इस वाले रिले का एनो कॉन्टैक्ट ये वाला है। अब मैं पावर सप्लाई को चालू कर दिया। पावर सप्लाई चालू करने के बाद स्टार्ट पुश बटन को प्रेस किया, आप देख सकते हो motor स्टार्ट। अब यदि हमारा Limit Switch ऑपरेट होता है तो आप देखोगे पावर सप्लाई ब्रेक हो गया, इसको रीसेट कर दिया, Timer का काउंटडाउन स्टार्ट हो गया है। Timer का काउंटडाउन कंप्लीट होते ही motor हमारा ऑफ, आप देख सकते हैं motor ऑफ हो चुका है। दोबारा इस motor को चालू कर देता हूं। चालू करने के बाद यदि मैं इसको ऑफ करूं तो आप देखोगे Timer का काउंटडाउन स्टार्ट हो चुका है और जैसे टाइम कंप्लीट होगा तो तुरंत ही हमारा motor ऑफ हो जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं motor हमारा ऑफ हो चुका है। दोस्तों यदि आप एनिमेशन के जरिए पूरा electrical wiring सीखना चाहते हैं तो कुछ दिन और वेट कर लीजिए, आपके लिए मैं बहुत ही अच्छा कोर्स को लॉन्च करने वाला हूं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको इस वीडियो के माध्यम से कुछ नया सीखने को मिला होगा।